हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 6 और 7 हिंदी विषय की workbook 2023-24 के आकलन पत्र 12 को सॉल्व करना सीखेंगे। हमने कार्यपत्रक 1 से लेकर 70 तक सभी को बहुत अच्छे से हल करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। साथ ही साथ आपकी अंग्रेजी और गणित विषय की workbook की क्लासेस भी चल रही है, उनकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। आकलन 12 में हम सीखेंगे निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखिए। एक गद्यांश दिया हुआ है। एक बार स्वामी विवेकानंद अमेरिका में भ्रमण कर रहे थे। एक जगह से गुजरते हुए उन्होंने पुल पर खड़े कुछ लड़कों को नदी में तैर रहे अंडे के छिलकों पर बंदूक से निशाना लगाते हुए देखा। किसी भी लड़के का एक भी निशाना सही नहीं लग रहा था। तब स्वामी जी ने एक लड़के से क्या ली, बंदूक ली और खुद निशाना लगाने लगे। उन्होंने पहला निशाना लगाया और बिल्कुल वो सही लगा। फिर एक के बाद एक उन्होंने कुल 12 निशाने लगाए और सभी बिल्कुल सही लगे। यह देखकर लड़कों को बहुत आश्चर्य हुआ और उन्होंने पूछा, यह आप कैसे कर लेते हैं? तो स्वामी जी बोले, जो भी कर रहे हो अपना पूरा दिमाग उसी एक काम में लगाओ। अगर तुम निशाना लगा रहे हो तो तुम्हारा ध्यान अपने केवल लक्ष्य पर होना चाहिए, तब तुम कभी भी चूकोगे नहीं। अगर तुम अपना पाठ पढ़ रहे हो तो सिर्फ पाठ के बारे में सोचो, तभी तुम्हें क्या मिलेगी, सफलता मिलेगी। मेरे देश में बच्चों को यही सिखाया जाता है। ठीक है, देखो पहला प्रश्न, विवेकानंद भ्रमण कर रहे थे, कहां पर? अमेरिका में। विवेकानंद ने निशाने लगाए, कितने लगाए? 12। उनके निशाने लगे, पूरे 12 के 12 सही लगे। चौथा, लड़के निशाना लगा रहे थे, किस पर लगा रहे थे? पानी के अंदर तैरते हुए अंडों के छिलकों पर। आगे पांचवा प्रश्न, लड़कों का निशाना सही क्यों नहीं लग रहा था? लड़कों का निशाना सही क्यों नहीं लग रहा था? क्योंकि हम लिखेंगे, क्योंकि उनका पूरा ध्यान, क्योंकि उनका पूरा ध्यान लक्ष्य पर नहीं था। उनका पूरा ध्यान लक्ष्य पर नहीं था। ठीक है, इसीलिए, इसीलिए लड़कों का निशाना सही नहीं लग रहा था। इसीलिए लड़कों का निशाना सही नहीं लग रहा था, इसीलिए लड़कों का निशाना सही नहीं लग रहा था। अगला छठा प्रश्न, हमें अपने काम में सफलता किस तरह मिल सकती है? हमें अपने काम के अंदर सफलता किस तरह मिल सकती है? तो हम कहेंगे जब हम जब हम अपना सारा ध्यान अपना सारा ध्यान उस कार्य में लगाएंगे, उस कार्य में उस कार्य में लगाएंगे जिसे हम पूरा करना चाहते हैं, जिसे हम पूरा करना चाहते हैं, तो हमें सफलता अवश्य ही मिलेगी। तो हमें सफलता अवश्य ही मिलेगी। ठीक है, आगे प्रश्न संख्या सात, निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित सर्वनाम शब्दों के सही भेद पर सही का क्या लगाना है आपको? निशान लगाना है। देखो पहला है, मैं हॉकी का मैच देखने गया, तो यहाँ पर कौन सा सर्वनाम है? पुरुषवाचक सर्वनाम, क्योंकि कौन सा शब्द आया है? मैं। ख है, कल राजू से मिलने कोई आया था, कोई का मतलब ये कैसा है? अनिश्चयवाचक। फिर यह मेरा घर है, मेरा घर है मतलब ये कैसा है? ये आपका पुरुषवाचक है, निश्चित है कि यह मेरा ही घर है। ईमेल का दूसरा नाम लिखिए, तो ईमेल का दूसरा नाम क्या होता है? ईमेल का दूसरा नाम होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल। क्या होता है बच्चों? इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है ईमेल का पूरा नाम या दूसरा नाम इलेक्ट्रॉनिक मेल। ठीक है बच्चों, तो इस तरह हमने आकलन 12 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।